Dushmantha Chameera एक पेशेवर श्रीलंकाई क्रिकेटर हैं, जो राष्ट्रीय टीम के लिए तीनों प्रारूपों में खेलते हैं और नॉनडेस्क्रिप्ट्स क्रिकेट क्लब के लिए घरेलू स्तर पर खेलते हैं। उन्होंने जनवरी 2015 में श्रीलंका के लिए अपना अंतर्राष्ट्रीय पदार्पण किया। जन्म 11 जनवरी उन्नीस सौ बानवे, आयु 32 वर्ष, रागामा, श्रीलंका। वर्तमान टीमें कोलकाता नाइट राइडर्स, क्रिकेट गेंदबाज, अधिक। शामिल होने की तिथियां फरवरी 2022, लखनऊ सुपर जायंट्स, अधिक। गेंदबाजी, दाहिना हाथ तेज। शिक्षा, Harishchandra college, C star college Negombo. ऊंचाई एक दशमलव नौ एक मीटर। दो शून्य एक दो वर्तमान Nondescripts cricket club. Dushmantha Chameera net worth around five million dollars. घरेलू और टी ट्वेंटी फ्रेंचाइजी करियर। मार्च 2018 में चमीरा को 2017 से 18 सुपर फोर प्रांतीय टूर्नामेंट के लिए कोलंबो की टीम में नामित किया गया था। अगले महीने उन्हें 2018 सुपर प्रांतीय वनडे टूर्नामेंट के लिए कोलंबो की टीम में भी नामित किया गया था। अगस्त 2018 में चमीरा को 2018 एसएलसी टी ट्वेंटी लीग के लिए गॉल की टीम में नामित किया गया था। मार्च 2019 में उन्हें 2019 सुपर प्रांतीय वनडे टूर्नामेंट के लिए गॉल की टीम में नामित किया गया था। अक्टूबर 2020 में उन्हें लंका प्रीमियर लीग के उद्घाटन संस्करण के लिए कोलंबो किंग्स द्वारा चुना गया था। जनवरी 2018 में उन्हें 2018 आईपीएल नीलामी में राजस्थान रॉयल्स ने खरीदा था। हालांकि वह पीठ की चोट के कारण टूर्नामेंट के पहले हफ्तों से चूक गए थे। अगस्त 2021 में चमीरा को यूएई में 2021 इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल के दूसरे चरण के लिए रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर टीम में शामिल किया गया था। नवंबर 2021 में उन्हें 2021 लंका प्रीमियर लीग के लिए खिलाड़ियों के मसौदे के बाद कोलंबो स्टार्स के लिए खेलने के लिए चुना गया था। फरवरी 2022 में उन्हें 2022 इंडियन प्रीमियर लीग टूर्नामेंट की नीलामी में लखनऊ सुपर जायंट्स द्वारा खरीदा गया था। वह आईपीएल सीजन 2024 के लिए कोलकाता नाइट राइडर में हैं। जुलाई 2022 में उन्हें लंका प्रीमियर लीग के तीसरे संस्करण के लिए गॉल ग्लैडिएटर्स द्वारा हस्ताक्षरित किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय कैरियर। दाएं हाथ के तेज गेंदबाज चमीरा ने 29 जनवरी 2015 को न्यूजीलैंड के खिलाफ श्रीलंका के लिए अपना वनडे डेब्यू किया। उन्होंने अपने पहले ओवर में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय विकेट लिया जब उन्होंने रॉस टेलर को बोल्ड किया और उन्होंने ग्रांट इलियट को भी आउट किया, जिससे श्रीलंका ने मैच जीत लिया। चमीरा को 2015 आईसीसी क्रिकेट विश्व कप के लिए चुना गया था, लेकिन उन्होंने पहले कुछ मैचों में हिस्सा नहीं लिया।
उन्हें स्कॉटलैंड के खिलाफ श्रीलंका के आखिरी पूल ए मैच के लिए टीम में चुना गया, जहां उन्होंने इक्यावन रन देकर तीन विकेट लिए। श्रीलंका ने मैच जीत लिया। चमीरा ने जून 2015 में पाकिस्तान के खिलाफ टेस्ट क्रिकेट में पदार्पण किया। उन्हें श्रीलंका के लिए एक सौ उनतीसवीं टेस्ट कैप मिली। उन्होंने अपना पहला टेस्ट विकेट तब लिया जब उन्होंने जुल्फिकार बाबर को पांच रन पर बोल्ड किया। उसी मैच की दूसरी पारी में उन्होंने दोनों पारियों में 28.5 ओवरों में चार बटा छिहत्तर के आंकड़े के साथ तीन विकेट लेकर श्रीलंका को जीत दिलाई। मैच में उन्हें साइड स्ट्रेन का सामना करना पड़ा और वे सीरीज के तीसरे टेस्ट से बाहर हो गए। उन्होंने 9 नवंबर 2015 को वेस्टइंडीज के खिलाफ श्रीलंका के लिए अपना ट्वेंटी बीस अंतर्राष्ट्रीय पदार्पण किया। मई 2018 में चमीरा उन तैंतीस क्रिकेटरों में से एक थे जिन्हें 2018 से 19 सत्र से पहले श्रीलंका क्रिकेट द्वारा राष्ट्रीय अनुबंध से सम्मानित किया गया था। मई 2021 में बांग्लादेश के खिलाफ तीसरे मैच में चमीरा ने एक दिवसीय मैच में अपना पहला पांच विकेट लिया और वह उसी मैच में मैन ऑफ द मैच भी रहे। 7 सितंबर 2021 को दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ तीसरे वनडे में चमीरा ने एक प्रभावशाली मैच विजयी ओपनिंग गेंदबाजी प्रदर्शन किया। अंत में श्रीलंका ने 78 रनों से जीत हासिल की और चमीरा को मैन ऑफ द मैच भी चुना गया। उसी महीने के अंत में चमीरा को 2021 आईसीसी पुरुष टी बीस विश्व कप के लिए श्रीलंका की टीम में नामित किया गया। टी ट्वेंटी विश्व कप में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेल में उनकी नो बॉल को प्रेस द्वारा अब तक की सबसे खराब गेंदों में से एक, सबसे खराब गेंद फेंकी गई और आपके द्वारा देखी गई सबसे गंदी गेंदों में से एक के रूप में वर्णित किया गया था।